दोस्तों, बहुत बार हमारे साथ ऐसा होता है कि आ, हमने अपने एप्लीकेशन का आइडिया किसी developer को किसी developer के साथ शेयर किया या फिर आपने किसी अपने फ्रेंड के साथ शेयर किया अपने किसी भी आइडिया को, आपको ऐसा लगता है कि वो आइडिया सक्सेस हो सकता है, पर होता यह है कि कभी-कभी आपका फ्रेंड उसको कॉपी कर लेता है, या फिर ये भी होता है कि समझ चलिए कि आपने बहुत तैयारी के साथ अपने एप्लीकेशन को बनवा लिया और बहुत सिक्योरिटी पे आपने ध्यान दिया, अपने एप्लीकेशन की काफ़ी सिक्योरिटी पे ध्यान दिया है और उसको कहीं लीक नहीं होने दिया है, बहुत सारी चीज़ों को उसमें इंप्लीमेंट किया है, आपको पता है कि वो एप्लीकेशन सक्सेस हो सकता है, लेकिन आपने एक छोटी सी मिस्टेक कर दी, आपने ऐप स्टोर या फिर प्ले स्टोर की पॉलिसीज़ या फिर टर्म्स एंड condition को रीड नहीं किया और किसी एक छोटे से प्रॉब्लम की वजह से आपका एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे पब्लिश ही नहीं हो पा रहा है, तो कितना बड़ा नुकसान होगा आपका। एक तो developer का खर्चा आपने जो मतलब एप्लीकेशन बनवाने में जो आपका पेमेंट किया है वो अलग, दूसरा आपने इतना उस पर मेहनत किया, इतना हार्डवर्क किया, उस पर कंटेंट डाले होंगे या फिर जो आप प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, जो प्रोडक्ट आपने बनाए होंगे या फिर प्रोडक्ट डाले होंगे, वो उसका खर्चा अलग रहता है। तो ये सारी चीज़ें वेस्ट ना हो, उसके लिए मैं आपको इसमें स्ट्रॉन्ग तीन टिप्स ऐसे दूंगा जिससे आपको एप्लीकेशन बनवाने के पहले ज़रूर मतलब उस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। ये जो तीन टिप्स हैं ये आपको हमेशा काम आएंगे जब भी आप एप्लीकेशन बनवाने जा रहे हो। तो सबसे फर्स्ट चीज़ को दोस्तों कभी भी याद रखो, ये फर्स्ट टिप है या फिर फर्स्ट स्टेप कह लीजिए, जब भी आप एप्लीकेशन बनवाने जा रहे हो तो सबसे पहली बात तो जो आपका आइडिया है वो अपने फ्रेंड के साथ शेयर मत करो। अगर कर रहे हो तो जिसके साथ कर रहे हो उसके साथ NDA करवा लीजिए, यानी कि नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट, ठीक है। और अगर आप किसी developer को भी शेयर कर रहे हो, अगर आपको ऐसा लगता है कि वो आपका आइडिया सक्सेस हो सकता है और वो बिल्कुल यूनिक है मार्केट में, तो उस आइडिया को बहुत लोगों के साथ शेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिर्फ अपने कोलीग्स या फिर जो आपके इन्वेस्टर हैं उनको शेयर करो, और जो आपके Developers होते हैं जो बनवा जो बनाने वाले उस एप्लीकेशन को, उनको शेयर करो। शेयर करने के पहले या फिर जब आप शेयर कर रहे हो तो उन उनके साथ एक एग्रीमेंट कर लो, नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट एग्रीमेंट, और उसके अंदर सारी पॉइंट्स वगैरह जो भी आपके टर्म्स एंड condition है उसे कहीं लीक ना हो, उसका पेटेंट वगैरह कराना, सारी चीज़ें फर्स्ट स्टेप पे करवा लो। होता क्या है दोस्तों, आइडिया बहुत यूनिक, सबके दिमाग में अलग अलग आइडिया होता है और वो एक आइडिया कितना इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होता है वो आप समझ नहीं पाओगे। मतलब उस आइडियाज़ को लेके जो दूसरे लोग जो एप्लीकेशन फील्ड में जमे हुए हैं उस आइडिया को कॉपी करके वो कितना कमा सकते हैं आप अच्छे से अभी नहीं जानते हो, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप ये करो, कभी भी NDA करवा लीजिए, नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट, किसी भी developer या फिर अगर किसी फ्रेंड के साथ आप शेयर कर रहे हो तो, ठीक है, फर्स्ट स्टेप लो। सेकेंड स्टेप, आपके एप्लीकेशन की privacy policies, terms and condition को कभी भी स्ट्रांग रखो। होता क्या है, आपके जो यूज़र्स हैं जो आपके एप्लीकेशन को यूज़ करने वाले हैं, समझ के चलिए कि आपने एक ऐसा एप्लीकेशन बनवाया है जिसके अंदर आप कुछ प्रोडक्ट सेल कर रहे हो। ज़्यादातर आप अगर आप पैसा कमाना चाहते हो, बेनिफिट ऐप जिसमें आप मतलब ज़्यादा होता है वैसे applications e commerce type application होते हैं, या फिर जिसमें आप प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, कॉन्टेंट सेल कर रहे हो, जो भी सेल कर रहे हो, जिसमें आप कुछ बेच रहे हो, वो एप्लीकेशन आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहता है। तो उस एप्लीकेशन में terms and condition, privacy policy बहुत मायने रखती है। अब वहाँ पे आप कहाँ फंसोगे ये मैं आपको बता देता हूँ। समझ के चलो, फ़र्ज़ करो किसी आपने किसी यूज़र ने आपके एप्लीकेशन के अंदर कुछ बाय किया, पेमेंट किया, पर वो पेमेंट उसका कटा बट आपके अकाउंट में नहीं आया, ठीक है, कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हुआ है, मे भी हो सकता है पेमेंट गेटवे की तरफ से कुछ इशू हो, तो यूज़र का क्या होगा, ट्रस्ट टूट जाएगा, क्योंकि उसका पेमेंट कटा, वहाँ पे दो चीज़ें होंगी, या तो यूज़र का ट्रस्ट टूटेगा या फिर आपका लॉस होगा। समझ चलो कि ऐसे कंडीशन में आपने कोडिंग ऐसी की कि अगर पेमेंट कट हुआ यूज़र का और आपके अकाउंट में नहीं आया तो उसका वहाँ पे मतलब शो ही ना हो, बाय ना हो प्रोडक्ट, ठीक है, पर उसका तो पेमेंट कट गया, तो वहाँ पे लॉस उसका हो रहा है और उसका ट्रस्ट भी टूट रहा है, यानी कि वो यूज़र आपका लॉस हो रहा है हमेशा के लिए। और अगर आपने ऐसा रखा है कि उसका प्रोडक्ट मतलब बाय हो जाए, ठीक है, पैसा कटने के बाद उसका प्रोडक्ट बाय हो जाए और भले आपके अकाउंट में ना आए तो भी चलेगा, तो यहाँ पे लॉस आपका हो रहा है। तो इन दोनों को, इन दोनों ही लॉस को संभालने के लिए आपकी terms and condition, privacy policy को स्ट्रॉन्ग रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और जितने भी बड़े एप्लीकेशन है, privacy policy, terms and condition पर बहुत ज़्यादा फोकस रख, बहुत ज़्यादा फोकस रखते हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि आप कोई भी डॉक्यूमेंट देख लीजिए, भले वो छोटे अक्षर में लिखा रहता है terms and condition, privacy policy, but आगे चल के जब कोई यूज़र या फिर जब आप कोई फंसते हो तो वही काम आता है, भले वो छोटे अक्षरों में लिखा रहता है बट काम वही आता है, ठीक है। अब तीसरे स्टेप पे मैं आता हूँ दोस्तों। क्या होता है जब आप एप्लीकेशन बनवा लेते हो तो ऐप स्टोर्स की क्या रिक्वायरमेंट है, प्ले स्टोर की क्या रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है, ये भी अपने एप्लीकेशन में फुलफिल ज़रूर कीजिए। होता क्या है कि समझ के चलिए कि आपने कुछ ऐसे एप्लीकेशन बना ली है जो आपकी, जो किसी भी प्ले स्टोर की पॉलिसीज़ को, आपको पता होगा प्ले स्टोर की पॉलिसीज़ बहुत है, हर चीज़ को लेके, बच्चों को लेके पॉलिसीज़ है, अडल्ट्स को लेके उनकी पॉलिसीज़ हैं, गैम्बलिंग को लेके उनकी पॉलिसीज़ हैं, फिर एजुकेशन पर्पज़ के लिए भी उनकी पॉलिसीज़ हैं, तो बहुत सारे पॉलिसीज़ हैं उनकी। उस पॉलिसी, अगर आपका बड़ा एप्लीकेशन है, यूनिक आइडिया है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगाया है अगर आपने, तो पॉलिसीज़ को पढ़ लीजिए। पॉलिसीज़, टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ने में ज़्यादा ज़्यादा हार्डली दो घंटे लगेंगे। पढ़ के उस, उस हिसाब से आप अपने एप्लीकेशन को डेवलप कराइए। आप डेवलपर को जो बोलोगे वो करके दे देगा, पर देखो डेवलपर को पैसा कमाना रहता है, वो आपको सजेस्ट या फिर ज़्यादा, मैं मेरे क्लाइंट्स को कभी भी सजेस्ट करता हूँ पर हर डेवलपर नहीं करता है, उनको पैसा कमाना है तो पॉसिबिलिटी है कि वो आपको जैसा आप बोलोगे वैसा वो बना के दे देंगे, बट हो सकता है वो पब्लिश ना हो वो आपका प्ले स्टोर पे, तो वहाँ पे आपका लॉस हो जाएगा। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान रखो और इन तीन स्टेप को ज़रूर फॉलो करना जब भी, भी आप एप्लीकेशन बनवाने जा रहे हो तो। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो नॉलेजफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो नॉलेजफुल लगा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नहीं आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।